और पावर मोड में तो आहा हा हा कमाल ही कर दिया है। भाई सीट्स बहुत कंफर्टेबल हैं। कि थोड़ी सी ना यार कंजूसी कर गई कंपनी। एक बात और, Welcome back to Level Next. Friends, जैसा आपको पता है कि अभी हमने जिमनी ली और हमने एक साथ सोलह जिमनी ली हैं, क्योंकि बहुत अच्छी डील मिल रही थी। एक कंपनी से डील आई, फिर डीलरशिप से हमें बड़ी अच्छी डील मिली और हमने एक साथ सोलह गाड़ी उठा ली और सब फ्रेंड्स ने आपस में मिला, अब सोचा यार डिसाइड किया कि ये बहुत अच्छी डील है और हमने गाड़ियाँ ले ली। अच्छा, जब गाड़ियाँ ले ली, हम साथ में बैठे बात कर रहे थे, फिर डीलरशिप से भी बात हो रही थी, तो हमने टोयोटा हाइलक्स भी ली। हाइलक्स पे भी हमें बहुत अच्छी डील मिली। जब हाइलक्स ले ली तो फिर जब हम डिस्कशन कर रहे थे तो हमको था यार हाई क्रॉस भी लेनी है। हाई क्रॉस बहुत अच्छी गाड़ी है फैमिली पर्पस के हिसाब से, ऑटोमेटिक है, बहुत अच्छी है, टोयोटा की रिलायबिलिटी है। तो यार सोचा हाई क्रॉस के बारे में पता करो, दो तीन डीलरशिप पे मालूम किया, लेकिन हाई क्रॉस इतनी अच्छी गाड़ी है, प्रॉब्लम खाली एक है, वेटिंग लिस्ट बहुत लंबी है, डे-, डेढ़ साल दो साल, इतना लंबा समय कौन रुके यार। नीड तो है, सप्लाई कम है। तो हम सोच रहे थे इसका क्या सोल्यूशन निकाला जाए, और इसका सोल्यूशन अल्टीमेटली हमें मिल गया। सोल्यूशन इसका ये है, देख रहे हो आप, and this is not Hycross, this is Maruti Invicto. बात हो रही थी हाई क्रॉस की और ले आए इन्विक्टो। इन्विक्टो में और हाई क्रॉस में कोई फर्क नहीं है, सिर्फ दो फर्क है बैच का। वो टोयोटा है, ये सुजुकी है। ग्रिल का भी फर्क है, but personally this is a personal opinion, मेरे को तो यार इसकी ग्रिल ज़्यादा अच्छी लगती है। दूसरा एक फ़र्क क्या है, उसमें 18 इंच एलॉय व्हील्स है, इसमें 17 इंचेस हैं। और थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज़ करने से, सिर्फ ये दो कॉम्प्रोमाइज़ करने से आपके एक लाख रुपए बच रहे हैं। This is one lakh rupees cheaper. दो मॉडल आते हैं इसमें, एक जीटा आता है, एक अल्फा आता है। फिलहाल हमें जीटा मिला है, शाकुंभरी ऑटोमोबाइल ने हमको दिया है, we are thankful to them. एकदम नई गाड़ी दी है। और जीटा और अल्फा में चार लाख रुपए का डिफरेंस है। अगर आप लेना चाहें तो उनसे आपको बड़ी अच्छी डील भी मिल जाएगी, साथ में आपको जल्दी अवेलेबल भी हो जाएगा। हम नंबर उनका डिस्क्रिप्शन में डाल देंगे। और अब इसे हम चला के भी देखते हैं, राइड लेते हैं, ये देखते हैं यार क्या मारुति पे जाना चाहिए, because this is the most premium car of Maruti. देखो टेन लैक्स तक ना Maruti is number one, they are the pioneers, और सबको कंप्लीट सेटिस्फैक्शन है, इतनी लंबी सर्विस लाइन है उनका, सब कुछ है, कहीं दिक्कत नहीं है। मगर क्या इतनी महंगी गाड़ी वो भी मारुति की लेनी चाहिए? जो हमें बताया गया है वो ये बताया गया कि assembly line is same, the car is absolutely same, तो इसमें कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा है आप मारुति की ले रहे हैं या टोयोटा की ले रहे हैं। मगर इसे टेस्ट भी करके देखते हैं, चला के देखते हैं, देखते हैं कैसी चल रही है, क्या फीचर्स हैं, सब आप आपके साथ शेयर करेंगे हम, जिससे आप अपना एक ट्रू ओपिनियन फॉर्म कर सकें।
जब आप अंदर आएंगे तो आपको बिल्कुल नहीं लगेगा कि यार आप किसी मारुति की गाड़ी में बैठे हैं। एक डिसेंट लग्जरी कार की आपको फील आएगी और ब्लैक इंटीरियर यूज़ किए, बीच में थोड़ा थोड़ा आप देख रहे हो टच इन्होंने शैम्पेन गोल्ड का यूज़ किया है जो आपको एक प्रीमियम लुक देता है। अच्छा, एक मैं आपको इशू बताऊं, इतनी बड़ी गाड़ी में यार वायरलेस चार्जिंग नहीं दिया, वायर्ड चार्जिंग दिया। आप यहाँ से प्लग अटैच करेंगे और यहाँ पर अपनी चार्जिंग करते हैं, जो मेरे को लगता है कि थोड़ी सी ना यार कंजूसी कर गई कंपनी। सिक्स एयरबैग्स दिए गए कार में और चार्जिंग पोर्ट दिए गए हैं आपको, यूएसबी भी दिया गया है और सी भी दिया गया है, ठीक है। हिल डिसेंट कंट्रोल है, चलाएंगे तो और भी बातें करेंगे कैसी है। ये ग्लव कंपार्टमेंट है, साइडवेज खुलता है पर काफ़ी डीप है, स्पेस बहुत अच्छी दी गई है। कप होल्डर्स यहाँ पर दिए गए हैं, कीज आप देख रहे हो भारी है यार कीज। सीट्स प्रिटी कंफर्टेबल, कहीं कोई दिक्कत महसूस नहीं हो रही है। एसी वेंट्स बड़े स्टाइल के साथ इन्होंने यहाँ पर पुट इन किए हैं, जिससे और उसकी ब्यूटी एनहांस हो रही है। और अब although I am not that tall, पर ये मेरी सिटिंग पोजीशन है और अब पीछे चल के देखते हैं सेकंड रो थर्ड रो की क्या कंडीशंस है। जो कार हमें मिली है इसमें कैप्टन सीट्स हैं, तो ये हो गई आपकी सेवन सीटर, बाकी एट सीटर भी आती है और उसमें खाली दस पंद्रह हजार रुपए का डिफरेंस है। आपको कौन सी चाहिए आप डिसाइड कर सकते हैं। भाई सीट्स बहुत कंफर्टेबल हैं, लेग स्पेस आप देख सकते हो कितना ज़बरदस्त लेग स्पेस है, अंडर थाई सपोर्ट भी बहुत अच्छा है और मतलब बहुत ही डिसेंट जगह है, कहीं कोई दिक्कत नहीं हो रही है। यहाँ पर भी आपको चार्जिंग पोर्ट दिए गए हैं, एसी वेंट्स दिए गए हैं और डुअल जोन क्लाइमेट कंट्रोल उसमें अल्फा में है, जीटा में नहीं है। पिछली सीट्स भी बहुत कंफर्टेबल हैं, पीछे भी जाके एक बार देख लेते हैं। एक बात और, ये देखो बहुत अच्छे सन ब्लाइंड्स भी दिए गए हैं इसमें, मगर भाई आप किस एरिया में हो ये डिसाइड कर लेना। कुछ जगह चलान भी अच्छे खासे कटते हैं, अगर कट गए तो I am not responsible. एक ये कप होल्डर्स बहुत स्मार्टली प्लेस किए गए हैं, ये आपने उठाया और आराम से कप्स प्लेस कर लिया, आपने ट्रे वगैरह रख ली कुछ स्नैकिंग करने के लिए, बहुत अच्छा है। पीछे जाना है, यूज़ करना है कुछ और लोगों को, तो ये बहुत अच्छे से फोल्ड भी हो जाता है। ये अपन पीछे आ गए, ये आप देख रहे हो, मतलब तीन तो नहीं दो जने बहुत आराम से बैठ सकते हैं। और मैं समझता हूँ fifty kilometres may be seventy eighty kilometres तक आराम से बैठ सकते हैं, उसके बाद तो थक जाएंगे यार। लेकिन ऐसा नहीं है कि this seat is only for kids, this can be used, है ना। और ये सीट खड़ी करने के बाद पीछे आपको डिग्गी में कितनी जगह मिलती है, बूट स्पेस भी चेक कर लेते हैं। जीटा में आपको जो बूट मिल रहा है वो हाइड्रोलिक मिल रहा है और अल्फा में इलेक्ट्रॉनिक है। जो कैपेसिटी है यहाँ पर डिसेंट है, आप अच्छे बड़े थ्री बैग्स रख सकते हैं। अगर आपने ये सीट फोल्ड कर दी तब तो भाई there is एम्पल ऑफ स्पेस, फिर कहीं दिक्कत नहीं है। अब एक काम और करते हैं, अब गाड़ी चला के देखें कैसी चलती है, कैसा फील आता है, तभी पता लगेगा पैसे खर्चने चाहिए या नहीं खर्चने चाहिए। बाकी फीचर्स तो भर भर के दिए गए हैं। जीटा में 360 डिग्री कैमरा नहीं है, अल्फ़ा में आपको वो भी मिलेगा, साथ में मून रूफ भी मिलेगी। बहुत ही स्मूथली कार चल रही है, आपको कोई मेहनत नहीं करनी पड़ रही है। सस्पेंशन बहुत सॉफ्ट है और मतलब it is very easy to handle. अगर आपने पहले कोई बड़ी गाड़ी चलाई है तो आपको पाँच मिनट भी नहीं लगेंगे एडजस्ट होने में, और अगर आपने नहीं चलाई है तो at least you will take twenty minutes, not more than that. Drive बहुत स्मूथ है और इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर बहुत सुंदर बनाया गया है, मतलब बहुत ही सुंदर लग रहा है, एकदम कैची जिसे कहते हैं ना, वो है। आपकी जो पार्किंग ब्रेक्स हैं इलेक्ट्रॉनिक हैं, पावर मोड दिए गए हैं, दो ड्राइव मोड हैं। अभी हम ईवी पे चल रहे हैं, फिर पावर मोड भी है, ट्राई करते हैं। ये पावर मोड, यार पावर मोड पावर दिखा रहा है, और मतलब this engine will not let you down. कहीं से कहीं तक पैडल शिफ्टर दिए गए हैं, लेकिन अगर आप पावर मोड में हैं तो भाई मैं नहीं समझता कहीं पैडल शिफ्टर की ज़रूरत है। इंसुलेशन बहुत अच्छा है, आपको बाहर की इंजन नॉइज़ बिल्कुल नहीं आ रही है, बहुत स्मूथ चल रही है कार, और पावर मोड में तो आहा हा हा कमाल ही कर दिया है। लेकिन अगर आप लॉन्ग ड्राइव पे जा रहे हैं और आपको फ्यूल सेविंग करनी है, ऑल दो हाइब्रिड में तो बहुत अच्छी फ्यूल सेविंग हो रही है, 19 का एवरेज मिल रहा है, और क्या बच्चे की जान लोगे। लेकिन ईवी आपके पास है, आप ईवी पे स्विच ऑन कर दें और बहुत आराम से चलें। अगर आप पावर मोड में हैं तो 60 से ऊपर रहेंगे तो ईवी में कन्वर्ट नहीं होगा, आपको पहले स्लो डाउन करना होगा, फिर ईवी पे कन्वर्ट करना होगा, तब वो ईवी मोड पे आ जाएगा। लेकिन अगर आप फास्ट चल रहे हैं और उसके बाद ईवी पे कन्वर्ट करेंगे तो नहीं होगा। हालांकि एक बार आपने ईवी पे कर दिया, then you can cruise up to 60, 70 और maybe 80 kilometres also. But once you have accelerated और आप भाग रहे हैं 100 120, तो ईवी पे कन्वर्ट नहीं होगा। It is so comfortable. और क्योंकि देखो, अ, 2000 सीसी का इंजन है, पर ये एसयूवी नहीं है, एसयूवी लुक आपको दे रही है। कार जो है ये एमपीवी है, तो इसमें वो पंच नहीं मिलेगा आपको। सस्पेंशन बहुत अच्छे हैं, एकदम स्मूथ चल रही है, कहीं कोई कमी नहीं लगेगी आपको। और बेसिकली देखो, आप इस कार को स्टंट के लिए तो ले नहीं रहे हैं, फैमिली कार ले रहे हैं, and most of the time it will be chauffeur driven I believe, तो कहीं कोई इशू नहीं है उस कार में।
टर्निंग रेडियस जो है कार का बहुत ही छोटा दिया गया है, तो मतलब आपको एक बार भी ऐसा नहीं लगेगा कि यार बड़ी गाड़ी है, आप अनकंफर्टेबल हो। Coming up to final verdict, देखो आपको हाई क्रॉस पसंद है और बहुत अच्छी कार है, टोयोटा रिलायबिलिटी है यार, मारुति भी कोई छोटी मोटी कंपनी नहीं है। जब असेंबली लाइन सेम है, गाड़ियां सब एक साथ बन रही हैं, सिर्फ लाइट और ग्रिल का फ़र्क है जो ज़्यादा सुंदर लग रही है, तो दो साल वेट करने का कहीं कोई सेंस नहीं बनता। ये रेडिली अवेलेबल है, बहुत प्यारी कार है। आपका मन है तो मैं तो यही सजेस्ट करूँगा, why wait for two years, तब तक तो और नई कार आ जाएगी, नई टेक्नोलॉजीज आ जाएंगी, नए पैसे खर्चना, मज़े लेना। You must go for it.
And her gold is not enough.